नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज हम लोग कुछ पंप के चेकलिस्ट के बारे में जानेंगे कि किस किस पॉइंट को आप लोगों को चेक करना चाहिए centrifugal pump में। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं तो अभी तुरंत चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और मैकेनिकल रिलेटेड टूल्स लेना है तो आप डिस्क्रिप्शन को चेक करके बाई कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। कुछ मैंने पॉइंट्स लिख के रखा है जिसको आप लोग नोट डाउन करके भी रख सकते हैं। जैसे देखिए, मेंटेनेंस चेकलिस्ट में आप लोगों को पहला क्या चेक करना है, लुब्रिकेशन, दूसरा है वाइब्रेशन, तीसरा नंबर है अलाइनमेंट, चौथा नंबर है bearing क्लियरेंस, पांचवा नंबर है ग्लैंड पैकिंग, छठा नंबर है ऑयल सील और सातवां नंबर है इम्पेलर का कंडीशन। ये जो सात पॉइंट जो देख रहे हैं, इस सात पॉइंट को आप लोगों को ध्यान देना है बहुत ज़्यादा। और मैं अभी आगे चल के बताऊंगा भी क्या-क्या चीज़ को आप लोगों को ध्यान देना है इस सातों पॉइंट में। और अगर इस सातों पॉइंट में आप लोगों ने ध्यान दे दिया तो centrifugal pump का जो लाइफ है वो दुगना तिगुना हो जाएगा। तो वीडियो को एकदम स्किप मत कीजिएगा और फुल वॉच कीजिएगा, जिससे आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आएगा। और अगर स्किप कर दिया तो आप लोगों को आधा अधूरा समझ में आएगा, उससे कुछ फ़ायदा नहीं है। तो पहला पॉइंट है लुब्रिकेशन का। अगर ऑयल लुब्रिकेशन पंप है, दो टाइप का पंप होता है, एक ग्रीस लुब्रिकेशन और एक ऑयल लुब्रिकेशन। अगर ऑयल लुब्रिकेशन पंप है तो उसको तीन महीने चलाने के बाद आपको लुब्रिकेशन ऑयल को ड्रेन करके और आपको चेंज कर देना है। या तो 2000 या 2500 रनिंग आवर अगर हो गया है तो भी आपको लुब्रिकेशन को ड्रेन करके अच्छी तरह से क्लीन करके और चेंज कर देना है लुब्रिकेशन ऑयल को। ग्रीस में भी सेम है, अगर ग्रीस वाला पंप है तो आपको तीन महीने के बाद उसके ग्रीस को अच्छी तरह से साफ़ करके नया ग्रीसिंग कर देना है। या तो 2500 रनिंग आवर अगर कंप्लीट हो गया है तो भी आपको ग्रीस को नया डाल देना है, bearing को अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद। इस चीज़ को ध्यान देना है, उसी ग्रीस के ऊपर आपको ग्रीस नहीं कर देना है, उससे कोई फ़ायदा होगा नहीं। तो अच्छी तरह से उसका बैक कवर को खोल के ग्रीस को क्लीन करके तभी नया ग्रीस यूज करें। उसी पुराने ग्रीस के ऊपर ग्रीस पंप से ग्रीसिंग ना कर दे, उससे कोई फ़ायदा नहीं होना हो, होने वाला है। और देखना है कि उसका तीन महीना हुआ है कि नहीं उस इक्विपमेंट को रनिंग होके। अब जानते हैं वाइब्रेशन के बारे में। वाइब्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पंप, पंप या कोई भी इक्विपमेंट का हर एक महीने वाइब्रेशन लेना चाहिए, जिससे उसके alignment के बारे में पता चलता है, bearing क्लियरेंस के बारे में पता चलता है। तो वाइब्रेशन का नेक्स्ट वीडियो भी मैं डाल अपलोड करूंगा कि किस तरह से वाइब्रेशन लिया जाता है। तो वाइब्रेशन मीटर से आपको हर महीने इक्विपमेंट का वाइब्रेशन लेना है कि अब नॉर्मल वाइब्रेशन तो नहीं है, इस चीज़ को आप लोगों को चेक करना है।
तीसरा पॉइंट है alignment का, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको डायल गेज से alignment चेक करना है। अगर alignment आउट है तो तुरंत उसका alignment करना है, नहीं तो उसका स्पाइडर वगैरह डैमेज हो जाएगा, कपलिंग डैमेज हो जाएगा, पंप को भी डैमेज कर सकता है। अगर किस तरह से alignment करते हैं वो नहीं पता तो video मेरे चैनल में आप लोगों को मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हैं। और alignment को आपको रेगुलर करना पड़ता है, जब भी आप पंप को डिसमेंटल करो तभी आपको दोबारा फिट करने के बाद alignment करना बहुत ज़रूरी है। अब है चौथा पॉइंट जो है bearing clearance. Bearing clearance को भी आपको चेक करना पड़ेगा। दो एरो मार्क दिख रहा है, वहाँ पे एक ड्राइव साइड एक नॉन ड्राइव साइड का bearing लगे रहता है, जिसका एक्सल प्ले और रेडियल इंटरनल क्लियरेंस दोनों चेक करना पड़ता है आप लोगों को। ठीक है, एक्सल का भी क्लियरेंस चेक करना है और रेडियल का भी क्लियरेंस चेक करना है। जब आप शाफ्ट को पकड़ के पंप का हिलाओगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा। उसका प्ले अगर होगा तो पंप हल्का सा जर्क करेगा, पंप का जो शाफ्ट है, जब आप उसको हिलाओगे तो। अब पांचवा पॉइंट है ग्लैंड पैकिंग का, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ग्लैंड रोप कभी भी अगर हार्ड हो जाए तो आपको तुरंत चेंज कर देना है, नहीं तो वो स्लीव को काट देगा पूरा। और बीच में जो एरो मार्क देख रहे हैं वो लेटरन रिंग है, उसको भी आपको चेंज करना है। अगर वो डैमेज हो गया है या हार्ड हो गया है तो आपको तुरंत लेटरन रिंग को भी चेंज कर देना है ग्लैंड के साथ। और किस तरह से ग्लैंड, ग्लैंड पैकिंग यूज किया जाता है उसका भी मैं नेक्स्ट video बनाने वाला हूँ, आपको चैनल में मिल जाएगा कि ग्लैंड पैकिंग को किस तरह से यूज किया जाता है। तो कभी भी अगर ग्लैंड पैकिंग हार्ड हो गया हो तो उसको तुरंत चेंज कर दीजिए, क्योंकि उसके अंदर एक लुब्रिकेशन के लिए एक लिक्विड दिया रहता है, वो बहुत ज़्यादा दिन चलने के बाद हार्ड हो जाता है पूरा और वो स्लीव को डैमेज कर देता है। अब छठा पॉइंट है ऑयल सील का, इसका भी बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। अगर ऑयल सील डैमेज हो गया तो इम्पेलर के साइड से वाटर हाउसिंग के अंदर चल जाएगा और दोनों bearing को डैमेज कर देगा। साथ में एक वाटर डिफ्लेक्टर रहता है, उसको भी ध्यान देना है आप लोगों को कि वो भी डैमेज तो नहीं हुआ है, वो जस्ट ग्लैंड पैकिंग के सामने लगे रहता है, तो उसको भी आप लोगों को वाटर डिफ्लेक्टर को भी ध्यान देना है और ऑयल सील को भी ध्यान देना है। कभी भी अगर ऑयल का लीकेज हो रहा है या तो आपका ग्लैंड का वाटर अंदर चल जाएगा या तो लुब्रिकेशन ऑयल बाहर आ जाएगा। अब है सातवां पॉइंट इम्पेलर का कंडीशन। इम्पेलर का कंडीशन भी आपको रेगुलर चेक करना है, उसका वेन वगैरह डैमेज तो नहीं है। अगर वेन डैमेज होगा तो वाटर का फ्लो कम हो जाएगा, फिर आपको दिक्कत होगा पंप को, अब नॉर्मल हो जाएगा पंप। तो वेन को हमेशा चेक करें, उसका वेयर रिंग को चेक करें, केसिंग को चेक करें।
तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी नॉलेज मिला है तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।